Hello students, welcome to Magnet Brains. कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सब हैप्पी एंड हेल्दी होंगे। मैं हूं करीना, आप सबकी ईवीएस एडुकेटर। स्टूडेंट्स, आज हम सभी Chapter 2 को स्टार्ट करने वाले हैं, लेकिन उससे पहले आप सभी को मैं एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देना चाहती हूँ। और वो इन्फॉर्मेशन क्या है भाई, Magnet Brains यानी कि आपके फेवरेट चैनल पर भाई हाई क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड की जाती है, वो भी free of cost from kindergarten to class 12। तो भाई इंग्लिश मीडियम चैनल पर सारे के सारे CBSE बोर्ड की वीडियोस अवेलेबल हैं आप सभी के लिए। एंड स्टूडेंट्स, इसके साथ साथ हमारा एक हिंदी मीडियम चैनल भी है जहां पर आपको मिल जाएंगी क्लासेस 6 से लेकर क्लास 12 तक की सारी की सारी videos with 5 other state boards. वो 5 स्टेट बोर्ड्स कौन से हैं भाई? वो 5 स्टेट बोर्ड्स हैं UP board, Bihar board, Delhi board, MP board and Rajasthan board. So भाई आपको क्या करना है, आपके पास ये टास्क है कि आपके जितने भी हिंदी मीडियम फ्रेंड्स हैं या फिर भाई, अ, सिबलिंग्स हैं या फिर रिलेटिव्स हैं जो कि हिंदी मीडियम से स्टडी कर रहे हैं, उन सभी को हिंदी मीडियम चैनल पर ज्वाइन करवा देना है भाई, ताकि उनको भी एजुकेशन का पूरा प्रॉफिट मिलता रहे, राइट। तो भाई ये बात शेयर करना मत भूलिएगा अपने फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स से जो कि हिंदी मीडियम से स्टडी कर रहे हैं, ऑलराइट। एंड इसके साथ साथ आप सभी के लिए फुल्ली ऑर्गेनाइज कोर्सेज भी अवेलेबल हैं, जैसे कि वैदिक मैथ्स एंड स्पोकन इंग्लिश, जिसमें डेली प्रैक्टिस क्वेश्चंस भी प्रोवाइड कराए जाते हैं। एग्जाम टाइम में आपको फुल क्रैश कोर्स भी कवर करवाया जाता है। सो आपको भाई कोई भी दिक्कत परेशानी नहीं होनी है, आपको सिर्फ अपनी स्टडीज को एंजॉय करना है, अच्छे से एकदम पढ़ाई करनी है, ठीक है। सो बने रहिए बस Magnet Brains पर एंड करीना मैम को फॉलो करते रहिए भाई, जो भी हम आपके लिए वीडियोस ला रहे हैं उस पर आप बने रहिए एंड देखते रहिए, ठीक है। एंड ऐसे ही सीखते जाइए। E-Notes एंड E-books का जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उसे ग्रैब करने के लिए लिंक को चेक करना मत भूलिएगा। ऑलराइट स्टूडेंट्स, सो भाई आज हम क्या करने वाले हैं, आज हम Chapter 2 को स्टार्ट करने वाले हैं, लेकिन उससे पहले आप सबको कर देना है भाई वीडियो को लाइक। जितने भी स्टूडेंट्स वॉच करें सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दो, ठीक है। शेयर करो बाकी अपने सारे फ्रेंड्स के साथ इस लिंक को, ये जो वीडियो की लिंक है अपने class 1 के फ्रेंड्स के साथ, क्लासमेट्स के साथ जल्दी से शेयर कर दो भाई, मिलजुल कर स्टडी करो, ठीक है, बहुत मजा आएगा, ट्राई करके देखिए, ठीक है। सो भाई आपको क्या करना है, जब हम Chapter 2 स्टार्ट करेंगे आपको अपना फोकस बनाए रखना है, बिल्कुल भी डिस्ट्रैक्ट नहीं होना है, ठीक है, यही रूल है, है ना। तो भाई हम एकदम मन लगाकर पढ़ाई करेंगे, मैं आप सभी को ये टीच करूंगी इस Chapter 2 को, है ना, अच्छे से समझाऊंगी बिल्कुल, है ना, बहुत ही इंटरेस्टिंग वे में, लेकिन उसके लिए आपको बिल्कुल फोकस बनाए रखना है, एंड तक वीडियो देखिएगा। चलिए, सो Chapter 2 है my body, यानी कि आज हम अपनी बॉडी के बारे में स्टडी करने वाले हैं स्टूडेंट्स, ठीक है। ये जो हमारी पूरी बॉडी है इसमें कितने डिफरेंट पार्ट्स है, सेंस ऑर्गन्स, ठीक है, और ये बॉडी हमें किस काम आती है, तो सारी चीजें हम कवर करने वाले हैं इस चैप्टर में, ठीक है। तो चलिए शुरुआत कर देते हैं। और भाई ये, ये क्या है भाई, my body has many parts. हमारी बॉडी में बहुत सारे क्या है, पार्ट्स हैं।
ठीक है, हम सभी के बॉडी में डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स हैं, ठीक है ना, अभी देखेंगे, लेकिन each part has a different name, है ना। हमारी बॉडी में जितने भी पार्ट्स हैं सबके डिफरेंट डिफरेंट नेम्स हैं, है ना। भाई हम इसको तो कान नहीं बोलते, इसको तो नाक नहीं बोलते, इसके इनके नाम क्या है, इनके हैंड्स, है ना, और फिंगर्स, राइट। सो भाई सारे जो पार्ट्स हैं ना, सब पार्ट्स के डिफरेंट डिफरेंट क्या है, नेम्स हैं, डिफरेंट नामों से जाना जाता है, ठीक है स्टूडेंट। सो भाई चलिए स्टार्ट कर लेते हैं, शुरुआत कर लेते हैं, और यहाँ पर आज हम समझ, समझेंगे सारे body parts को, ठीक है। सारे body parts मैं आप सबको बताने वाली हूँ एक एक करके। सो भाई चलिए हम ऊपर से स्टार्ट करते हैं। अब आपको अपने हैंड्स ऊपर उठा ले रहे हैं एंड सबसे पहले आपको ऐसे ऐसे टच करना है। तो ये क्या है, ये है भाई हेयर, ऑलराइट। क्या है भाई ये सब, ये है हेयर, ऑलराइट। चलिए सो भाई आप सोच रहे होंगे कि मैम हेयर बोल रही है, हेयर्स नहीं बोल रही है। भाई स्टूडेंट्स इन्हें हम हेयर्स नहीं बोलते हैं, क्या बोलते हैं, हेयर बोलते हैं, ठीक है। आप सब सोच रहे होंगे कि भाई हमारे आ, सर पर तो बहुत सारे बाल हैं, लेकिन मैम तो हेयर बोल रही है, है ना। हमारे सर पर एक बाल थोड़ी है, बहुत सारे हैं, है ना। लेकिन भाई हम फिर भी क्या बोलेंगे, हेयर बोलेंगे, ऑलराइट। एंड उसके बाद ये जो हमारा सर है इसे हम क्या बोलते हैं, इसे हम बोलते हैं हमारा हेड, ओके। सो ये जो पूरा पार्ट है ये किसमें आता है भाई स्टूडेंट्स, हेड में, ठीक है। सो ये हो जाएगा हेड। और स्टूडेंट्स इसे हम क्या बोल सकते हैं, फोरहेड भी बोलते हैं, ठीक है। क्या बोलते हैं स्टूडेंट्स, फोरहेड, ठीक है ना। सो ये जो पूरा पार्ट होता है स्टूडेंट्स, यहाँ से लेकर यहाँ तक ये पूरा हेड में ही काउंट होता है, लेकिन इसे हम और क्या बोलते हैं, इसे हम बोलते हैं फोरहेड, ठीक है। अब स्टूडेंट्स ये क्या है जिससे आप मुझे सुन रहे हो, क्या है भाई ये, ये है ईयर्स, ठीक है। सो, क्या है भाई ये ईयर है, ऑलराइट। एंड ये जो आ, भाई जिसके सहारे ये जो हमारा फेस है, है ना, ये जो हमारा हेड है ये कनेक्टेड है, इससे हमारी लोअर बॉडी पूरी कनेक्टेड है। तो ये जो बीच का ऐसा ये क्या है भाई, ये है नेक, ऑलराइट। क्या है स्टूडेंट्स, ये नेक है, है ना। और भाई इसके बाद हम ये तो भूल ही गए जिनके थ्रू आप मुझे देख सकते हो, क्या है ये, आईज, ठीक है, आई, ऑलराइट। सो जिसके थ्रू हम स्मेल करते हैं, जब हमारे घर में बहुत ही अमेजिंग सा खाना बनता है, हमें खुशबू आ जाती है, सो, वो किसके थ्रू स्टूडेंट्स, नोज के कारण ही ये सब हम स्मेल कर सकते हैं, है ना। हमें बहुत ही अच्छे से पता चल जाता है अगर हमारे घर में कुछ भी बहुत मज़ेदार बन रहा हो तो हमें किससे पता चल जाता है, अपनी नाक से, राइट। सो भाई नोज से हम सारी चीज़ें पहचान जाते हैं, ठीक है, हम स्मेल कर सकते हैं। माउथ, जिससे हम यम्मी यम्मी फूड खाते हैं, ठीक है।
लेकिन भाई जिस जिससे हम खाते हैं खाना, है ना, वो क्या है? माउथ है, ठीक है। लेकिन माउथ में ये जो सबसे पहले जो आप बाहर देख रहे हैं क्या है? ये है लिप्स, ठीक है। उसके बाद जहां पर आप सुबह सुबह हर रोज ब्रश करते हो, करते हो कि नहीं करते हो स्टूडेंट्स? ब्रश करते हैं ना आप सब, तो कहाँ ब्रश करते हैं हम? अपने दांतों पर, उन्हें हम कहते हैं टीथ, ठीक है। एंड फिर अंदर एक जबान है, ठीक है, जिसके थ्रू हम बोल भी पाते हैं, वो क्या है? टंग, ठीक है, ठीक है ना students, tongue. Alright, and next ये क्या है स्टूडेंट्स? ये है आर्म्स की, ठीक है, क्या है? आर्म्स। ऑलराइट, नेक्स्ट स्टूडेंट्स, ये जो फ्रंट पार्ट है हमारा, है ना, ये वाला जो फ्रंट पार्ट है इसे हम कहते हैं चेस्ट, ठीक है। क्या कहते हैं स्टूडेंट्स? चेस्ट कहते हैं, ठीक है। ये जो हमारा फ्रंट पार्ट होता है इसे हम कहते हैं चेस्ट। ऑलराइट, इसके बाद स्टूडेंट्स ये इन्हें हम क्या कहते हैं? इन्हें हम कहते हैं हैंड्स। क्या कहते हैं स्टूडेंट्स? हैंड्स कहते हैं। ऑलराइट, उसके बाद जो यम्मी फूड आपके पेट में जाता है उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं स्टमक। क्या कहते हैं स्टूडेंट्स? स्टमक। ऑलराइट, नेक्स्ट क्या है भाई? आप हैंड में बहुत सारी फिंगर्स भी है, यानी कि हमारे पास दो हैंड्स हैं, तो दोनों हाथों में कितनी फिंगर्स है भाई? दस फिंगर है टोटल, लेकिन एक हाथ में पांच, दूसरे में पांच, तो टोटल कितनी हुई? दस हुई ना, तो टोटल दस फिंगर्स है हमारे पास, ठीक है। सो, ये फिंगर्स भी बहुत ज़्यादा काम किए जिसके थ्रू हम पेन को होल्ड कर सकते हैं, राइट। समझ गए आप सब? पेंसिल से लिख सकते हैं, है ना। सो स्टूडेंट्स फिंगर्स भी बहुत ज़्यादा हमारी हेल्प करती हैं। अब नेक्स्ट देखते हैं भाई नीचे जो लोअर पार्ट है, है ना, लोअर पार्ट को अंडरस्टैंड करते हैं, ये क्या है भाई? ये है लेग्स, ठीक है, जिनके सहारे हम चल सकते हैं, दौड़ सकते हैं, ठीक है। और फिर ये जो दो घुटने होते हैं स्टूडेंट्स, ये जो दो घुटने होते हैं, राइट, उसे हम क्या कहते हैं? नीज कहते हैं, है ना। चलिए, सो आप ऐसे अपना पैर को उठा सकते हो, है ना, मूव कर सकते हैं आप अपने पैर को, किसकी वजह से? घुटने की वजह से, उसे हम कहते हैं नी। ऑलराइट, सो अब जो लोअर पार्ट है, आप देखिए लोअर पार्ट जहां पर आप अपने जूते वेयर करते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं? फीट। क्या कहते हैं स्टूडेंट्स? फीट, ठीक है, समझ गए। सो स्टूडेंट्स एक जो पैर में जो सबसे पहले हम जहां पर जूता पहनते हैं उसे हम कहते हैं फुट, ठीक है। तो भाई जिसके सहारे हम खड़े हैं, है ना, जो सबसे लोअर पार्ट होता है, क्या कहते हैं भाई? फुट कहते हैं, ठीक है। और जैसे हमारे हाथों में फिंगर्स है, हैंड्स में फिंगर्स है, वैसे ही फुट में भी फिंगर्स है, उन्हें हम क्या कहते हैं? टोज, ठीक है, समझ गए। चलिए, तो भाई ऐसे ही ये सारे body parts कंप्लीट हो चुके हैं, है ना। और जैसे कि ये जॉइंट होता है पैरों में जिसे हम नी कहते हैं, राइट। ये यहाँ पर ये जो पार्ट होता है इसे हम कहते हैं नी। ये हमारे क्या होते हैं, घुटने होते हैं। वैसे ही हाथ में भी जॉइंट है, राइट। ये इसे क्या कहते हैं स्टूडेंट्स, एल्बो। क्या कहते हैं, एल्बो कहते हैं, ठीक है। सो, ये जो ब्लैक ब्लैक आप देख रहे हैं जहां पर आपको बाल होते हैं यहाँ पर फोरहेड के नीचे, इसे क्या कहते हैं, आईब्रोज, ठीक है। एंड ये हमारी आंखों में भी बाल हैं, इसे क्या कहते हैं, आई लैशेस, ठीक है ना। समझ गए भाई, मैं छोटी छोटी चीजें आपको बता रही हूँ। सो, ये जो मेन पार्ट्स है आप इन्हें तो याद कर ही लीजिए, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, है ना। इसके साथ साथ ये जो आ, जिसके थ्रू हम ताली बजाते हैं, क्लैप करते हैं, ये पार्ट क्या है, ये है पाम, ठीक है ना। ये है रिस्ट जहां पर हम वॉच पहनते हैं, है ना स्टूडेंट्स। ये सारे क्या है, ये है body parts, बट ये कुछ मेन पार्ट्स हैं जो आपको याद रखना है हमेशा। आपको भाई ये सारे बॉडी के पार्ट्स याद रहने ही चाहिए, ठीक है। चलिए तो भाई अब हमने क्या समझा, हमने सारे बॉडी के पार्ट्स को समझा, ठीक है। हमारी बॉडी में बहुत सारे पार्ट्स हैं, इन पार्ट्स को देखा और इन पार्ट्स के डिफरेंट डिफरेंट नाम भी हैं, ठीक है ना। सो जल्दी से इन डिफरेंट डिफरेंट नेम को अच्छे से याद कर लेना एंड प्रॉपर स्पेलिंग इनकी आप सभी को याद होनी ही चाहिए, ठीक है ना। चलिए अब हम आगे बढ़ जाते हैं और नेक्स्ट देखते हैं क्या है। चलो अब हम ये देखने वाले हैं कि ये जो पार्ट्स अभी अभी हमने देखे हमारी बॉडी में स्टूडेंट्स इतने सारे पार्ट्स हैं, लेकिन इन पार्ट्स से हम क्या करते हैं, जैसे कि हम हैंड से क्या करते हैं, लेग्स से क्या करते हैं ना, ये हमारे हैंड्स जो हैं ये हमारे काम कैसे आते हैं, ठीक है। हमारी बॉडी में ये जो हैंड्स हैं ये हमें कैसे मदद करते हैं, हमारे काम कैसे आते हैं, ठीक है ना। चलिए समझ लेते हैं। So we use our hands, हम अपने हैंड्स को यूज करते हैं कैसे, ये हमारे हैंड्स किस काम आते हैं भाई, लिखने के काम आते हैं, टू राइट, है ना, हम लिखने के काम आते हैं। क्लैप, हम क्लैप कर सकते हैं एंड चीज़ों को होल्ड कर सकते हैं, है ना। मुझे आ, ये स्टाइलस अभी मैंने होल्ड किया हुआ है, तो ये मेरे हाथों में बिल्कुल मैंने अच्छे से होल्ड किया हुआ है अपने हैंड्स की वजह से, राइट। सो भाई हर बॉडी पार्ट का हमारे हमारी बॉडी में जितने भी पार्ट्स हैं ये सारे पार्ट्स का कुछ ना कुछ यूज़ है, ये हमारे लिए डिफरेंट डिफरेंट कामों में काम आते हैं, ठीक है ना। जैसे हाथ जो है हमारे हैंड्स हमें लिखने में काम आते हैं, हमारे पैर हमें चलने में काम आते हैं, राइट, समझ गए। सो, सारे body parts हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर ये body parts नहीं होते तो हम कुछ भी काम नहीं कर पाते, है ना स्टूडेंट्स। सो भाई ये body parts बहुत ज़्यादा हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, हम सारे काम कर सकते हैं इन body parts की वजह से, ठीक है ना। तो हैंड्स की मदद से हम लिखते हैं, है ना। जैसे कि ये गर्ल को आप देख रहे हैं, छोटी सी गर्ल लिख रही है, राइट, राइट कर रही है, शी इज राइटिंग. एंड यहाँ पर एक बॉय को देख रहे हैं, ये क्या कर रहा है, क्लैप कर रहा है, ठीक है। सो हम क्लैप कर सकते हैं हैंड्स की वजह से, है ना। सो भाई ये जो पार्ट है ये कौन से थे भाई? हैंड्स, ठीक है। सो हैंड्स की मदद से हम और क्या काम कर सकते हैं, जल्दी से कमेंट सेक्शन बताओ। चलो अब आगे बढ़ जाते हैं। वी यूज आवर लेग्स। अब हम अपने लेग्स को कैसे यूज करते हैं डिफरेंट डिफरेंट कामों में, ये देख लेते हैं, ठीक है। We use our legs to stand, हम खड़े रह सकते हैं अपनी लेग्स की मदद से, है ना। रन कर सकते हैं यानी कि भाग सकते हैं, वॉक कर सकते हैं, ठीक है। और क्या कर सकते हैं भाई स्टूडेंट्स? जंप कर सकते हैं, है ना, और स्किपिंग कर सकते हैं भाई। स्किपिंग करते हैं आप सब, करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है ना, एक्सरसाइज आपको करनी ही चाहिए। जल्दी से स्किपिंग स्टार्ट कर दीजिए ताकि आप हमेशा हेल्दी रहें स्टूडेंट्स, ठीक है। चलो सो स्टूडेंट्स भाई हेल्दी रहने के लिए और भी बहुत सारी एक्सरसाइजेज होती है, रनिंग करना, वॉकिंग करना, स्किपिंग करना, है ना। सो ये भी सारी एक्सरसाइजेज हैं। सो हम किसकी मदद से करते हैं? लेग्स की मदद से। लेग्स की मदद से हम खड़े रह सकते हैं, लेग्स का यूज़ हम करते हैं भागने में, चलने में, जंप करने में, स्किप करने में, या फिर बॉल को किक करने में, है ना। सब लोग खेलते होंगे अपने फ्रेंड्स के साथ, कोई भी मोबाइल तो नहीं चलाता बहुत ज़्यादा देर तक। भाई देखिए आ, मोबाइल का यूज़, सही यूज़ एकदम आप सभी को करना चाहिए, है ना। अगर आप मोबाइल का यूज़ कर रहे हैं पढ़ाई करने में दैट्स गुड, लेकिन अगर आप बहुत ज़्यादा देर तक मोबाइल के सामने ही बैठे हैं तो भाई फिर उससे क्या होता है भाई, फिर वो आपके लिए सही नहीं होता, आपकी बॉडी में बहुत ज़्यादा फैट बढ़ जाता है, है ना। सो स्टूडेंट्स आपको क्या करना चाहिए, हेल्दी रहने के लिए खेलना चाहिए, है ना। सो भाई ये जो हमारे लेग्स हैं हमें हमारी खेलने में भी मदद करते हैं। आपने फ्रेंड्स के साथ मिलिए, बॉल उठाइए और किक करिए, ठीक है। सो स्टूडेंट्स लेग्स हमारे काम कैसे आते हैं भाई, ये सारे काम हम जो करते हैं लेग्स की मदद से ही तो करते हैं, ठीक है। सो भाई हम बॉल को किक कर रहे हैं, खेल रहे हैं, है ना, भाग रहे हैं, सब किसकी वजह से? लेग्स की वजह से, राइट। सो ये बॉय ही स्टैंडिंग, है ना। सो लेग्स बहुत ज़्यादा यूजफुल है। उसके बाद यहाँ पर एक बॉय को देख रहे हैं, ये रन कर रहा है, भाग रहा है, है ना, ही इज रनिंग। सो किसकी वजह से भाई? लेग्स की वजह से। यहाँ पर भी one boy is walking. So किसकी वजह से भाई ये सब, ये सब लेग्स की वजह से ये सारे काम हम कर सकते हैं, है ना स्टूडेंट्स। चलिए भाई और क्या कर सकते हैं, जल्दी से कमेंट सेक्शन बता दो। और हम आगे देख रहे हैं और कौन से टास्क है। यहाँ पर एक गर्ल क्या कर रही है, स्किपिंग कर रही है, है ना। सो, एक स्किपिंग रोप है हाथ में and she is skipping with with the help of a rope, है ना। सो, भाई uh, ये पैरों की वजह से, लेग्स की वजह से हम स्किपिंग भी कर सकते हैं, जंप कर सकते हैं, है ना। देखो कितने मस्त एकदम मजे में एंजॉय कर रहा है यहाँ पर ट्रैम्पोलिन पर, है ना, जंप कर रहा है ये बॉय, है ना, ही इज जंपिंग। सो ये सब हम लेग्स की वजह से सारे टास्क को कंप्लीट कर सकते हैं, राइट स्टूडेंट्स। चलिए और कौन से टास्क हम कंप्लीट कर सकते हैं, जल्दी से कमेंट सेक्शन में बता दो और फिर हम आगे बढ़ जाते हैं। अब हम समझने वाले हैं सेंस ऑर्गन्स को, ठीक है ना भाई। सेंस ऑर्गन्स क्या होते हैं ये हम देखेंगे, ऑलराइट।
चलिए स्टूडेंट्स, सेंस ऑर्गन्स देख लेते हैं क्या होते हैं, ठीक है। So students, we have five sense organs. हमारे टोटल कितने सेंस ऑर्गन्स होते हैं? 5। ऑलराइट। सो स्टूडेंट्स, आप सब सोच रहे होंगे कि भाई आखिरकार ये सेंस ऑर्गन्स होते क्या हैं। स्टूडेंट्स, हमारे बॉडी में ये कुछ 5 ऑर्गन्स प्रेजेंट है जिनकी मदद से हम क्या कर सकते हैं, सेंस कर सकते हैं, ठीक है, अपनी सराउंडिंग्स को, ठीक है। एंड स्टूडेंट्स, ये, अ, सेंस ऑर्गन्स कौन से हैं? दे आर आईज, ठीक है। सबसे पहले नंबर पे जो हमारी आईज हैं, इसकी मदद से हमारी सराउंडिंग्स में, हमारे एनवायरनमेंट में जितनी भी सारी चीज़ें हम देख सकते हैं, ठीक है ना। हम अपनी आँखों से सारी चीज़ों को वॉच कर सकते हैं, देख सकते हैं, है ना। भाई पेड़ों को, जानवरों को हम कैसे देख सकते हैं? अपनी आईज की मदद से, राइट। सो ये आईज हमारे काम आती है इस ब्यूटीफुल से वर्ल्ड को वॉच करने में, ठीक है। हम मूवीज वॉच करते हैं, है ना। सो भाई आईज बहुत ज़्यादा हमारे लिए भाई ज़रूरी है, ठीक है। सेंस ऑर्गन, उसके बाद ये सेकंड सेंस ऑर्गन कौन सा है? ईयर्स, ठीक है। अब ये ईयर से हमारे सराउंडिंग्स में, हमारे एनवायरनमेंट में जितना भी ज़्यादा शोर हो रहा है, हल्ला हो रहा है, हम सब सुन सकते हैं, है ना। आपके, आप क्लास, आप क्लासरूम में जाते हैं, आप टीचर को सुनते हैं, आपको टीचर कुछ भी पढ़ा रही हैं तो कैसे सुन सकते हैं भाई? ईयर्स की मदद से। उसके बाद अगर आपका जो फ्रेंड है या फिर आपकी कोई फ्रेंड है, आपसे क्या बात कर रही है, आपसे क्या बोल रही है, आप सब सुन सकते हैं अपने ईयर्स की मदद से, है ना। पेरेंट्स की बातें सुन सकते हैं, अपने टीचर्स की बातें सुन सकते हैं। हम भाई जब मूवी वॉच करने जाते हैं, मूवी में क्या चल रहा है, मूवी में क्या हो रहा है, सारी चीज़ें हम सुन सकते हैं, है ना। भाई अगर मैं आपको सिर्फ, अ, मूवी दिखा दूं, है ना स्टूडेंट्स, कोई सी भी मूवी चल रही, कार्टून चल रहा है, कार्टून शो आप देख रहे हैं, सिर्फ अगर आप देखें, अगर आप, अ, अ, साउंड ना सुने तो आपको क्या मज़ा आएगा? आप एंजॉय कर पाएंगे? नहीं ना। सो भाई उसके लिए साउंड भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, है ना। जो भी चीज़ें कार्टून, कार्टून में हो रही है या फिर मूवी में कुछ भी चल रहा है, कौन सा हीरो है, क्या बोल रहा है, हम सिर्फ देखें उसे हमारा काम नहीं चलेगा। हमें भाई सारी बातें उनकी सुनाई भी देनी चाहिए, कार्टून में क्या चल रहा है सारी चीज़ें सुनाई भी देनी चाहिए, है ना स्टूडेंट्स। सो भाई स्टूडेंट्स ये ईयर्स भी हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ताकि हम सारी बातों को सुन सकें, हमारे सराउंडिंग्स में क्या हो रहा है, हमारे एनवायरनमेंट में क्या हो रहा है, हम सब कुछ सुन सकते हैं अपने ईयर्स की मदद से, ठीक है। आप थर्ड सेंस ऑर्गन कौन सा है भाई? नोज। जैसे कि भाई आपके घर में मैगी बन रही है या फिर भाई गाजर का हलवा बन रहा है, आपको सबसे पहले खुशबू आ जाती है, ठीक है। वो किसकी वजह से भाई? नोज की मदद से हम पहचान लेते हैं हमारे घर में क्या चीज़ बन रही है, है ना। फिर हमारे मुंह में पानी आता है, ठीक है। अब मुंह में जब पानी आता है तो भाई हमें मैगी मिल जाती है या फिर गाजर का हलवा मिल जाता है, जैसे ही हम अपने मुंह में डालते हैं उसका स्वाद हमें कहाँ फील होता है? टंग पर, ठीक है। तो टंग पर हम सारे टेस्ट को भाई अच्छे से पहचान सकते हैं कि भाई हमने क्या खट्टा खाया है, हमने क्या मीठा खाया है, ठीक है। तो सारे टेस्ट को पहचानने में मदद कौन करता है भाई? ये फोर्थ सेंस ऑर्गन जो है टंग, ठीक है। सो ये टंग है फोर्थ सेंस ऑर्गन, यानी कि टंग की मदद से हम सारी चीज़ें टेस्ट कर सकते हैं, ठीक है ना। जैसे कि भाई आपके घर में मैगी बनी है, सो आपको मुंह में पानी आ गया, आपने जैसे ही खाया उसका स्वाद कहाँ पर आएगा? टंग पर, ठीक है। चलिए अब लास्ट कौन सा सेंस ऑर्गन है? स्किन, ठीक है। स्किन की आ, मदद से आप सब चीज़ें फील कर सकते हैं, ठीक है। कोई आपको टच कर रहा है, आपकी मदर ने आपको होल्ड किया, सो आपको कहाँ फील होगा? स्किन पर, है ना। सो भाई ये स्किन हमारी बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये स्किन हमारी पूरी बॉडी पर कवर्ड होती है, है ना, सारे पार्ट्स पर कवर्ड होती है, क्योंकि भाई ये हमारी मसल्स को, हमारे बोन्स को, जितने भी सारी मसल्स हैं अंदर, बोन्स है, इंटरनल body parts है, हार्ट है, लंग्स है, ये स्किन क्या करती है? प्रोटेक्ट करती है हमारे सारे अंदर के body parts को, ठीक है। एंड हमें भाई बचाती भी है, है ना। हमें स्किन पर सब कुछ फील होता है, राइट। क्या फील होता है भाई हमें? हमें सर्दी फील होती है भाई, हमें ठंड लग रही है तो हमें ठंड फील होगी, है ना। हमें ज़्यादा से ज़्यादा, हमें ज़्यादा सर्दी लगेगी। अगर हमें गर्मी लग रही है, हमें बहुत ज़्यादा धूप लग रही है, हमें स्किन पर फील होती है, राइट। हमें बहुत ज़्यादा स्वेटिंग होती है तो हमें स्किन पर सब कुछ फील होता है। अगर हमें कोई टच करता है तो सारी चीज़ें हमें कहाँ फील होती है भाई? स्किन पर, ठीक है। तो सारी चीज़ें हम फील कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपने आइस क्यूब रख दी तो आपको बहुत ज़्यादा ठंडा फील होगा, कोल्ड फील होगा, है ना। एक बार अपने स्किन पर आइस क्यूब रखकर रख कर देखिए, है ना, आपको बहुत ज़्यादा कोल्ड फील होगा, है ना। तो स्किन की मदद से हम सारी चीज़ें फील कर सकते हैं, राइट। उसके बाद अगर गलती से आपका हाथ टच हो जाता है गर्म से कप पर, गर्म से मग पर टच हो जाता है, सो आपको कैसा फील होगा भाई? आपको ऐसे लगेगा कि भाई मेरी स्किन जल गई है ना, आपको बहुत ज़्यादा गर्म फील होगा। तो भाई हम स्किन पर सारी चीज़ें फील कर सकते हैं, कौन हमें टच कर रहा है, है ना, कौन हमारा हाथ पकड़ रहा है, हम सब स्किन की मदद से पहचान सकते हैं, है ना स्टूडेंट्स। और ये स्किन भाई हमारी बॉडी के लिए ज़रूरी भी है, क्योंकि ये अंदर के पार्ट्स को, अंदर की मसल्स को, बोन्स को क्या करती हैं? प्रोटेक्ट करती हैं, है ना। तो स्टूडेंट्स भाई स्किन पर हम सारी चीज़ें फील कर सकते हैं। अपनी सराउंडिंग्स में, हमारी सराउंडिंग्स में क्या चल रहा है, अगर हमारी सराउंडिंग्स में बहुत ज़्यादा हवा चल रही है, एनवायरनमेंट में हवा चल रही है, ठीक है, सो भाई हमें सारी चीज़ें फील होती है स्किन पर, है ना, समझ गए। चलिए, they help us to know the world around us. भाई हमारे आसपास जितनी भी सारी सराउंडिंग्स है, एनवायरनमेंट है, है ना, ये पूरी दुनिया को पहचानने में हमारी मदद करते हैं ये सारे के सारे सेंस ऑर्गन्स, ठीक है। They help us to know the world around us, ठीक है। ये जो दुनिया है इसको हम अच्छे से जान सकते हैं, है ना। हम अपनी आँखों की मदद से सारी चीज़ें देख सकते हैं, सारे नज़ारे देख सकते हैं। ईयर्स की मदद से हम सारी बातें सुन सकते हैं, हमारे सराउंडिंग्स में क्या चल रहा है, इस दुनिया में क्या चल रहा है, सारी चीज़ें हम पहचान सकते हैं, सुन सकते हैं, है ना। सो भाई ईयर्स की मदद से ही आप मुझे भी सुन पा रहे हैं, है ना। आईज की मदद से आप देख पा रहे हैं। फिर नोज की मदद से आप सब चीज़ें स्मेल कर सकते हैं। एक बार आप अपने नोज को बंद करके देखिए, आपको कितना ज़्यादा अनकंफर्टेबल लगेगा, है ना, राइट। बहुत ज़्यादा क्या लगेगा, अनकंफर्टेबल लगेगा, हम ब्रीद नहीं कर पाएंगे, हम सांस नहीं ले पाएंगे, है ना। सो नोज बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हम ये जो एयर ब्रीथ कर रहे हैं किसकी मदद से भाई, नोज की मदद से, है ना। नोज की मदद से हम स्मेल भी कर सकते हैं, है ना। भाई हमारे आसपास इतने सारे फूल होते हैं, उनकी खुशबू आती है, नोज की मदद से हम इतना ज़्यादा फ्रेश फील करते हैं, है ना। देन टंग, टंग से भाई हम सारे टेस्ट को पहचान सकते हैं। हम मिठाइयाँ खाते हैं, चॉकलेट खाते हैं, और भाई बहुत डिलीशियस जो फूड है हमारी मदर या फिर सिस्टर जो कुक करती है, हमारी दादी माँ जो कुक करती है, हम सारी चीज़ें टेस्ट करते हैं इस टंग की मदद से, ठीक है। और फिर भाई स्किन, स्किन भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। स्किन पर भाई हम सारी चीज़ें फील कर सकते हैं, है ना। हमें ठंडी लग रही है, हमें गर्मी हो रही है, ये सारी चीज़ें हमें स्किन की मदद से ही पता चलती है कि हमारे आसपास क्या भाई चीज़ें, हमारे आसपास कैसा माहौल है, कैसा वेदर है, ये सब हमें पता चल जाता है स्किन की मदद से, ठीक है। They help us to know the world around us. आखिरकार भाई हम ये पूरे वर्ल्ड को जान सकते हैं, है ना, इन सेंस ऑर्गन्स की मदद से। सो ये पांच सेंस ऑर्गन्स है, eyes, ears, nose, tongue and skin, ठीक है ना। सो आपको कोई टच कर रही है, आपको कहाँ फील होगा, स्किन पर, ठीक है। स्किन की मदद से हम पहचान सकते हैं। टेस्ट आपको कहाँ पता चलेगा, टंग पर। एंड हियरिंग, भाई आप आ, कुछ भी चीज़ें हेयर कर सकते हैं, आप कोई भी बात सुन सकते हो, है ना, मूवी का साउंड, म्यूजिक, ठीक है, ये सारी चीज़ें आप सुन सकते हो। कैसे, ईयर्स की मदद से। आईज की मदद से हम भाई नज़ारों को देख सकते हैं, मूवीज़ वॉच कर सकते हैं, है ना। सो आईज भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है हमारे लिए। स्मेल कर सकते हैं हम नोज से, ठीक है, समझ गए। तो भाई ये हमारे पांच सेंस ऑर्गन्स है, इसे ज़रूर याद करिएगा, ठीक है, भूलना नहीं है। चलो आगे बढ़ जाते हैं स्टूडेंट्स। और वी हैव टू आईज, हमारे पास कितनी आईज है, टू आईज है, ठीक है। और eyes help us to see, और ये आईज हमारी मदद करती है हमें देखने में, ठीक है। भाई हम अपने आप को देखते हैं मिरर में आईज की मदद से, हम बहुत अच्छे अच्छे मूवीज, कार्टून शोज, है ना, और क्या देखते हैं भाई, ये ब्यूटीफुल ट्रीज, फ्लावर्स, ये सारी चीज़ें इस वर्ल्ड को हम देख सकते हैं अपनी आईज की मदद से, ठीक है ना। वी हैव टू ईयर्स, अब हमारे पास दो ईयर्स हैं। भाई अगर क्लास में आप शरारत करते हैं तो मैम बोलती है ना जल्दी से अपने कान पकड़ो, है ना, फिर कान पकड़ने पड़ते हैं। तो कितने कान है हमारे पास? टू कान है, है ना, मतलब कि दो ईयर्स हैं हमारे पास, ठीक है। Our ear help us to hear sound, और ये कान जो है हमारी मदद करते हैं ताकि हम डिफरेंट डिफरेंट साउंड्स को सुन सकें, है ना, म्यूजिक सुन सकें, मूवी में जो साउंड है भाई वो साउंड भी सुन सकते हैं, राइट। अभी आप मेरी आवाज़ सुन सकते हैं इस ईयर्स की वजह से, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, देख लेते हैं, ठीक है ना। तो कितने कान हैं भाई, कितनी आंखें हैं? दो आईज हैं और दो ईयर्स हैं, ठीक है। तो स्टूडेंट्स अब हमारे पास क्या है, वन नोज है, ठीक है, एक ही नोज है ना भाई, किसी के पास दो नाक तो नहीं है, एक ही नाक है, है ना। So our nose help us to smell, और नोज की मदद से हम स्मेल कर सकते हैं, है ना। भाई हमें जो खुशबू आती है, हमारे घर में जो भी खाना बन रहा है डिलीशियस सा, वो सब कैसे पता चलता है? नोज की मदद से, ठीक है ना। चलिए सो भाई अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं टंग कितनी है। टंग भी एक है हमारे पास, वन टंग है, है ना। We have only one tongue. Our tongue help us to taste, और टंग पर हम सारे टेस्ट का पता लगा सकते हैं। अगर मम्मी हमें करेला खिला दे तो कैसा लगता है, बहुत कड़वा सा, है ना। और भाई कुछ चॉकलेट मिल जाए आपको तो बहुत ज़्यादा खुश हो जाते हैं, आपको एकदम मीठा मीठा एकदम स्वीट सा टेस्ट आ जाता है आपको टंग पर, है ना। आपके घर में मैगी बन जाए, आपके घर में समोसा बन जाए, बहुत डिलीशियस सा टेस्ट आपको मिल जाता है, राइट। किसकी मदद से भाई? टंग की मदद से, ऑलराइट। सो भाई वी हैव वन नोज, ठीक है। यहाँ पर देख रहे हैं इस गर्ल को कितने अच्छे से ये फ्लावर को स्मेल कर रही है। एंड टंग यहाँ पर देखिए आइसक्रीम खा रहा है ये स्टूडेंट, आपके मुंह में पानी आ गया होगा, राइट। चलो तो भाई स्टूडेंट्स अब आगे बढ़ जाते हैं हम और जल्दी से एक रैप अप, क्विक रैप अप आप सभी को मैं बता देती हूँ, ये पूरा एक्सप्लेन कर देती हूँ that our body has many parts, है ना। ये सारे body parts मैं आपको बता चुकी हूँ। सो हमारी बॉडी में ढेर सारे पार्ट्स हैं, इन सारे पार्ट्स को आप अच्छे से याद कर लीजिए, ठीक है। लिख कर एकदम प्रैक्टिस करिए स्पेलिंग्स को। And each part has a different name, है ना। सारे पार्ट्स के डिफरेंट डिफरेंट नेम है, है ना। सो ये डिफरेंट डिफरेंट नेम्स आपको आने ही चाहिए, ठीक है। स्पेलिंग्स अच्छे से आपको याद होनी चाहिए। We use our hands and legs to do many activities. अब इन हैंड्स और लेग्स का हम इस्तेमाल करते हैं, यूज करते हैं इनको डिफरेंट डिफरेंट एक्टिविटीज करने में, है ना। लेग्स और हैंड्स की मदद से हम डांस कर सकते हैं, राइट। एंड स्टूडेंट्स और किस काम आते हैं ये हैंड्स एंड लेग्स, जल्दी से मुझे कमेंट सेक्शन में बता दो। और Eyes, ears, nose, tongue and skin. ये क्या है भाई? ये हमारे पांच क्या है? सेंस ऑर्गन्स हैं, जिसकी मदद से हम इस वर्ल्ड को अच्छे से पहचान सकते हैं, अपनी सराउंडिंग्स को देख सकते हैं, फील कर सकते हैं सारी चीज़ों को, है ना। हमारी सराउंडिंग्स में क्या चल रहा है ये सब हम इन सेंस ऑर्गन्स की मदद से कर सकते हैं, ठीक है। आईज की मदद से हम देख सकते हैं, वी कैन भाई वॉच एवरीथिंग, है ना। ईयर्स की मदद से हम सुन सकते हैं, we can hear sounds, and nose की मदद से वी कैन स्मेल, टंग की मदद से we can taste different different food items, and skin की मदद से भाई हम फील कर सकते हैं, वी कैन फील एवरीथिंग जो भी हमारे सराउंडिंग्स में हो रहा है, ठीक है। भाई अगर बारिश हो रही है तो आपको, अ, जैसे ही बारिश आपकी स्किन पर गिरेगी आपको पता चल जाएगा, है ना। सो स्टूडेंट्स, सारी चीज़ें हम स्किन की मदद से फील कर सकते हैं। Next, our sense organs help us to know the world around us, ठीक है। सो इन सेंस ऑर्गन्स की वजह से ही हम इस वर्ल्ड को जान पाते हैं, है ना स्टूडेंट्स, ठीक है। चलिए, सो ये सेंस ऑर्गन्स भी इंपॉर्टेंट है हमारे लिए और ये body parts भी, ठीक है। सो आपको अच्छे से इन सारे body parts की स्पेलिंग्स आनी चाहिए एंड ये सारे सेंस ऑर्गन्स की स्पेलिंग्स भी आनी चाहिए, तो अच्छे से याद कर लीजिएगा। ये पांच सेंस ऑर्गन्स है, है ना। सो भाई कैसा लगा है वीडियो जल्दी से कमेंट सेक्शन बताओ एंड वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलना। जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो, इस वीडियो की लिंक को जल्दी से शेयर कर दो अपने फ्रेंड्स के साथ ताकि आपकी बाकी सारे फ्रेंड्स को भी पता चल सके, है ना। और Magnet Brains को कर लो सब्सक्राइब, ठीक है। Magnet Brains आप सभी को हाई क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड कराता है, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। ये टॉप कोर्सेज आप सभी के लिए अवेलेबल हैं, जैसे कि English and Hindi medium. English में आपको cbse बोर्ड के सारे वीडियोस मिल जाएंगे एंड हिंदी मीडियम में ये 5 स्टेट बोर्ड्स आप सभी के लिए अवेलेबल हैं, जैसे कि Delhi board, Bihar board, UP board, MP board and Rajasthan board. Alright, Vedic maths and spoken English ये दो फुली ऑर्गेनाइज कोर्सेज हैं जिसमें daily daily practice questions provide कराए जाते हैं। ऑलराइट, क्रैश कोर्स आप सभी को कवर करवाया जाता है, वो भी एग्जाम टाइम में, सो आपको कोई भी दिक्कत परेशानी नहीं होगी, आपको सिर्फ अपनी पढ़ाई को एंजॉय करना है, ठीक है। ये रहे different platforms, Facebook, Instagram, Twitter and WhatsApp, यहाँ पर भी जुड़ जाइए ताकि आप हमेशा अपडेटेड रहें। ये रहा Magnet Brains का एप्लीकेशन एंड ये रही वेबसाइट, इसे भी अच्छे से चेक कर लीजिएगा एंड विजिट कर लीजिएगा, ऑलराइट, ताकि कोई भी चीज़ मिस ना हो जाए। ऑलराइट, इसके साथ यूट्यूब पर Magnet Brains को सब्सक्राइब तो करना ही है, नोटिफिकेशन, अ, आपको चाहिए जल्द से जल्द, सबसे पहले आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए तो भाई बेल आइकन पर भी क्लिक कर लीजिए, ठीक है। सो इससे आप हमेशा अपडेटेड रहेंगे। E-Notes एंड E-books का जो लिंक है ये आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, सो भाई लिंक को चेक करना मत भूलिएगा। फिर मिलेंगे ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए bye bye students, take care and keep learning.